नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों आज हम जानेंगे की रात में सोने से पहले करले साथ काम माता लक्षमी हो जाएंगी खुश धन भी मिलेगा अपार। धन और वैभव की देवी माता लक्षमी की पूजा करने और उनके पसंद का भोग लगाने से सुख, समरिध्धी, धन और दौलत में व्रिध्धी होती है। माता लक्षमी की कृपा प्राप्ती के लिए लोग उनके मंत्रों का जाब करते हैं तथा कई तरह के जोतिश उपाय करते हैं। वास्तु शास्त्र में भी धन और समरिध्धी के लिए कई उपाय बताए गए हैं। पूजा पाठ के अलावा आप रात में सोने से पहले कुछ आसान से उपाय कर लेते हैं, तो माता लक्षमी आप पर प्रसन्न रहेंगी और धन्दौलत भी बढ़ता रहेगा। एक मुख्य द्वार को रखें साफ सुथरा। रात्री के प्रहर में माता लक्षमी विचर्ण करती हैं, खास तोर पर पूर्णिमा की राग। ऐसे में सोने से पहले अपने घर के मुख्य द्वार को साफ रखें। घर में आते समय कोई अवरोध या गंदगी न हो जिनके घर साफ सुथरे होते हैं, वहां माता लक्षमी का वास होता है। दो पूजा स्थान पर हो उचित प्रकाश। कभी भी पूजा स्थान को अंधकार में नहीं छोड़ना चाहिए। लगभग हर घर में भगवान गणेश और माता लक्षमी की मूर्ती पूजा घर में होती है। रात्री में सोने से पूर्व वहां पर छोटा सा बल्ब या एक घी का दीपक जाल कर रख दें। इससे माता लक्षमी प्रसंद रहेंगी। वास्तु में भी अंधकार युक्त जगहों को नकारात मक्ता का केंद्र माना जाता है। तीन उत्तर दिशा की सफाई वास्तु शास्त्र में उत्तर दिशा को धन के देवता कुबेर की दिशा मानते हैं। जब आप रात में सोने जाएं तो इस दिशा को साफ कर दें इस स्थान पर तिजोरी रखते हैं ताकि धन में वृध्धी होता रहे चार ज़ाड़ू को खड़ा न रखें रात में सोने जाने से पूर्व आप यह देख लें कि आपके घर की ज़ाड़ू सही जगह और तरीके से रही हुई है या नहीं ज़ाड़ू को खड़ा रखने पैर लगाने से माता लक्षमी का अपमान होता है ज़ाड़ू का उपयोग होने के बाद उसे छिपा कर रखें उसे जमीन पर लिटा कर रखना चाहिए पांच सही दिशा में सोएं रात में भोजन करने के बाद जब भी आप सोने जाएं तो दिशा का ध्यान रखें हमेशा कोशिश करें कि आपका सिर दक्षें और पैर उत्तर दिशा में रहे वास्तु के हिसाब से यह शयन की सही दिशा है छे यदि आपको घर में नकारात मक्ता का प्रभाव लग रहा है तो रात के समय में कपूर के साथ लौम डाल कर जला दें यह काम खाना पीना और कीचन का काम खत्म होने के बाद करें यह काम रोज करने से धन धान्य में व्रिध्धी होती है और नकारात मक्ता दूर होती है साथ पूजा स्थान से बासी फूल और पानी को हटा दें सुबह में पूजा के लिए फूल, फल या अन्य पूजन सामगरी का उप्योग होता है उसके बाद वह वैसे ही पड़ा रहता है तो यह अच्छा नहीं माना जाता संध्या आर्ती के समय आप बासी फूल दिन के पानी को हटा दें कलश में साफ जल भर कर रख सकते हैं क्या आर्ती फूल दिन के समय पानी को हम पानी को खानी के समय आर्ती को हम आर्ती है